दोस्तो नमस्कार ये है मीडी वर्ब फोर दोस्तो ये है फुली इंटिग्रेटेड एक्स्टेंडेड सिगनल प्रोसेसर यानी कि ये आडियो सिगनल को बहुत ही विस्तित तरीके से प्रोसेस करता है जिससे साउंड में हमें अच्छा खासा पंच मिल जाता है और रिवर्ब के लिए भी ये बहुत बहतर होता है कुछ लोग डीडी 3 के मुकाबले आजकल इसको पसंद करने लगे हैं और इसमें चैनल काफी सारे होते हैं तो आपनी पसंद का सेलेक्ट कर सकते हैं साथ में उसको जिस पे आपने सही तरीके से सेटिंग कर ली है जो आपको ज्यादा पसंद है उसको इस्टोर भी कर सकते हैं तो पहले हम बात करेंगे इसको कैसे लगा जाता है तो इसमें ज्यादा कनेक्शन की जरूत नहीं होती है इसके आउटपुट को एंप्लिफार के इंपुट से और इंपुट को आप किसी भी माइक या मिक्सर में जोड़ सकते हैं तो यह एंप्लिफार का इंपुट है जहां मैंने लगाया है लेकिन आप इसको लगाएं मिक्सर के ग्रूप में आउक्स में या संड में तो ज्यादा बहतर रहेगा और यह आउटपुट में इसको मैं लगा रहा हूँ आप इसकी जगा दो पिनों का परियोग करें और दो इसको मिक्सर के जो लेफ्ट राइट चनल होते हैं इस्टीरियो इनपुट वहां पर अबwalkा सकते हैं तो 39, 35, 32, इस तरह के होते हैं ज्यादा अच्छे मिक्सर में इस सुद्धा होती है या माहा, शाउंटकराब, पेरिंगर इन सब मिक्सर में वह सुद्धा होती है लेफ् संड में भी जोड़ सकते हैं तो इस तरह इसका connection हो गया मैंने इसमें इन्पूट में माइक लगा दिया है और आप्पूट को सीधा amplifier से जोड़ दिया है आपको सरफ इसके फिल से चक्रान है इसका connection बताना था ये किस तरह काम करता है बाते आप इसको अपनी मर्जी से अपनी सोलियत के साब से चोड़ सकते हैं तो अब चलते हैं इसके front पर ये है इसका display तो कई जगा DD3 के मुकाबले इसका प्रियोग ज़्यादा होने लगा है ये अपनी खूबी के वज़ा से ज़्यादा popular हो रहा है जहां DD3 जो बॉस काता है वो 7500 या इसके इर्दगिर्द मिलता है वहीं ये 13000 के आस्वास होता है पर इसमें आपको खूबी ज़्यादा मिल जाती है आप यहां देख रहे होंगे इन्पूट आउट्पूट इस तरह के बटन लगे हैं तो इन्पूट को आप पुस्ट करके और टोन कंट्रोल से जो इसमें टोन कंट्रोल बना है आप उससे इसकी बॉल्यूम लेवल को बढ़ा सकते हैं तो यह जो टोन कंट्रोल है इसको उपर नीचे करने से इसके जो चैनल है 16 नंबर यह आप देख रहे होंगे इस तरह बढ़ते हैं और जिस चैनल पर जो इफेक्ट इसमें सेव होता है वो आता है तो यही टोन सब चीज के लिए काम करता है जैसे अभी तो यह चैनल के लिए काम कर रहा है लेकिन जब हम इसके इंपुट को इंपुट जो यहां सफेद कलर के बटन लगी है इंपुट और आउट्पुट की जब दबाएंगे तो यही वोलियूम का काम करने लगेगा और जब आउट्पुट दबाएंगे तो यह आउट्पुट के वोलियूम का काम करने लगेगा अब ये चैनल का काम कर रहा है अब ये देखिए मैंने आउटपुट को पुस्ट किया अब ये आउटपुट के वोल्यूम का काम करने लगा वाइरिंग के अलावा एक जिरूरी बात और थी जो आपको बतानी थी कुछ लोगों की सिकायत होती है का वाज फटती है को देखना चाहिए कि आउटपुट का वोल्यूम लेबल कितना है ये देखिए 30 है इसको बढ़ा देंगे तो आवाज सही हो जाएगी तो आउटपुट और इंपुट दोनों की वोल्यूम को बढ़ा के रखना है 70-80 के आसपास या जितनी जरूवत हो लेकिन इतना फरक नहीं लखना है कि इनपुट का 80 हो जाए और आउटपुट का 30 तो आपको वाज फटेगी तो इसका नाम तो बहुत लंबा चोड़ा है लेकिन इसको मीडी 4 के नाम से अजकल जाना जाता है और ज्यादा मसूर हो रहा इसी नाम से और एक तरीके से इसके काम के हिसाब से ठीक भी है आप देख रहें भी 13 नंबर पर ये लगा है प्रोग्राम को पुश करने के बाद आप चैनल पे आ जाएंगे सिदा और जिस चैनल पे अलग अलग एफेक्ट है उनको आप देख लें और नोट कर लें प्रोग्राम लगाने से पहले आपको आइडिया हो जाएगा कि कि तरह की आउटपुट आपने इससे लेनी है और उ यही सब होता है बाकि यह देखिए ABCD लिखा है यह तीन नंबर तक लोहाई होगा और इससे आवाज में इफेक्ट होगा तो यह था में डीफोर दोस्तों और वीडियो आपको पसंद आये तो लाइक जिरूर करें अब मैंने साथ इसका रेट बता दिया है नहीं पताया तो फिर से बता देता हूँ कि 13,000 की आस्वास आता है और जो लोग DD3 बॉस का यूज करते हैं वो लोग उसके प्रसंसक होते हैं और ज्यादा उन लोगों को वही पसंद आता है लेकिन आज के लिए नया आया है और इसकी तरफ लोगों का रुजहान ज्यादा बढ़ रहा है त फिर मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में नमस्कार हालो, हालो हालो, हालो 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 और वीटी और देटें हालो झाल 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 झाल